हाई प्रेंड मैं विम्ला आज हम मंचूरियन बना देगे मंचूरियन बनाने के लिए हम यहां पर सबजियों को यह cabbage है दो टेबल स्पून को दिखना cabbage है एक छोटी कैरेट है सबको उने ग्रेट कर लिया आप चौपर से भी कर सकते हो ग्रेट भी कर सकते हो एक ओनियन बीन्स छोटे छोटे के टेवे मैं इनमें मैं ब्रेट से बनाऊंगी हमने फोर स्लाइस ब्रेट लिये इनको हलका सा पानी से भीजा लियों मैं इनको मिला दूंगी इसमें अले मसाला डाल लेते हैं 1-2 तीज़पून अद्रक मिर्च का पेस्ट चारपच पीस गार्लिक पेस्ट 1-4 तीज़पून गोल मिर्च ब्लैक पिपर आधा चमच नमक इनको मैश कर लेंगे अच्छे से मैं ब्रेट से ही बनाना पसंद करती हूं मुझे ब्रेट से बनाने में बहुत ही अच्छा लगत है यह बहुत ही सॉफ्ट होते हैं बहुत ही टेस्टी होते हैं यह मंचूरियन का डो रेडी हो गया पर बॉल्स होनाएंगे हम हम थोड़ा डाल के देख लेंगे कि तेल गरम हो गया तेल गरम हो गया हमारा यह हमने गोल गोल मंचूर यह बना दो होचे ब्रेड को हम अच्छे से पानी निकाल देंगे यह भी डो गीला लगे तो इसमें हम एक सुखी ब्रेड और मिला देंगे कोई दिक्कत नहीं है यह हमारे यह मंचूरियन हो रहे हैं यह बॉल्स अच्छे से सिक रहे हैं यह बाल बहुती अच्छे सिक्रेंगे, थोड़ी ओर, थोड़ी golden-golden हो गये, थोड़ा और हो जाते हैं, बहुती अच्छे सिक्रेंगे, यह बहुती soft होएंगे, soft और crispy, यह ready होगे, इनको निकाल लेंगे, इनको नेपकिन पर निकाल लेंगे, यह वांचूरियन बॉल रेडी अब हम इनकी ग्रेवी बनाएंगे इसके लिए टू टेबल इस्पून ओयल डालेंगे ज्यादा ओयल की दरकार नहीं है तेल गरम हो गया इसमें सक्षे पहले हम लहसुन डाल देंगे यह दस कली लहसुन है इसको चलाएंगे नहीं फूर में चिली ग्रीन चिली चैपीस चिली एगा इसमें नहीं डाल देंगे तो थोड़ा ब्राउन ब्राउन कर देंगे ओनियों के बाद थोड़ी कैपसिकम डाल देंगे 1 tablespoon कैपसिकम चोड़ी 1 teaspoon spring onion हरी प्याच उलतो थोड़ा तिकमे देंगे हम गया है अब मिश्पूर हाफ तीउस्पूर चिली सॉस हाफ तीउस्पूर सीजवान सॉस 1 tablespoon tomato ketchup नमक स्वाद के हिसाब से डालेंगे 1-4 बोल मिर्च बच्चे खाएं पाप बोल मिर्च मत दी इसको चलाएंगे इस प्रोड़ा का हम एक चमाच सोय सॉस जान रहें इसमें हम दो कब पानी डालेंगे इसमें हम दो कब पानी डालेंगे इसमें डाल दीए अब इसको अब यह पतला लग रहे है अब इसको सीजने देंगे जब इसमें बोईल होएगा यह इसको बोईल आने देंगे यह बॉयल होने लगा अब हम इसमें कॉर्ण फ्लोर इसमें 2 टी स्पून कॉर्ण फ्लोर लिए हम इसको दीरे दीरे डालेंगे इससे हमारा सौत हमारी ग्रेवी एकदम सुन्दर थिक ग्रेवी अच्छी होगे हमारी अब इसमें हम 1 टी स्पून सोया सॉस ओर डालेंगे और 2 टी स्पून विनिगर डालेंगे हम यह ग्रेवी रेडी है अब हम इसमें कुछ बंचूरियन बॉल डाल देंगे वैसे जनरली हम खाने के थोड़ी दर पहले ही बॉल को डालेंगे क्योंकि यह बहुत सॉफ्ट होते तो बहुत गिले नरम हो जाएंगे और ऐसे देने के बाद देखिए बहुत बड़े बड़े भी हो जाएंगे इसमें अजीनो मोटो भी डाल सकते हैं लेकिन मैं नहीं डालती क्योंकि वह हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है आप अजीनो मोटो भी डाल सकते हैं कलर भी डाल सकते हैं लेकिन मैं पसंद नहीं करती क्योंकि वह दोनों चीज हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है अपना मंचूरियन रेडी हो गया है इसके उपर थोड़ी से स्प्रिंग ओनियन डाल देंगे अच्छी